एक अनरिलायबल स्टोरी टेलर, उसकी ऑब्सेस्ड लवर और जलता हुआ गॉथम। Joker Folie à Deux का टीजर ट्रेलर हमारे सामने आ चुका है, जहां अरकम असाइलम है, जोकर का ट्रायल है, एस्केप है और एक खतरनाक स्माइल है। पहली जोकर मूवी ने ऑडियंस को एक जबरदस्त स्टोरी दी DC के सबसे पागल सुपर विलन की। DC को इस मूवी ने बिलियन डॉलर्स कमा कर दिए और वॉकिन फीनिक्स ने ऑस्कर अवार्ड जीता। एक प्रोजेक्ट जो कि Cinematic Universe का पार्ट ना होकर भी इतनी धूम मचा गया, सिर्फ और सिर्फ टॉड फिलिप के विजन और वॉकिन फीनिक्स की मेथड एक्टिंग से। अब इसका सीक्वल एक नए पागलपन की तरफ ऑडियंस को ले जा रहा है। ट्रेलर हमें दिखा रहा है गॉथम के नए लोग, यहाँ जोकर की लव इंटरेस्ट हार्ली क्विन भी है जिसे प्ले कर रहे हैं लेडी गागा। हमें स्टीव कूगन दिख रहे हैं और बहुत कुछ अभी भी जोकर के दिमाग में ही हो रहा है, जैसे ये बारिश वाला सीन जहाँ सामने से हम देख सकते हैं कि छाते काले हैं, वहीं आर्थर के दिमाग में चीजें कलरफुल हैं। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज मैं ब्रेक डाउन करने जा रहा हूँ Joker2 के ट्रेलर का। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो Joker2 का ट्रेलर हमारे सामने आ चुका है, पर उससे पहले वार्नर ब्रोस ने हमें एक छोटी सी क्लिप भी दिखाई थी जिसमें आर्थर बारिश में खड़ा रो रहा है और अपनी कंडीशन की वजह से हंस भी रहा है। और मुझे जो चीज़ डिस्टर्ब करती है वो ये है कि जैसा कि हमने पहले पार्ट में देखा था कि आर्थर के साथ गलत हुआ है, पर एक बार अपनी सच्चाई एक्सेप्ट करने के बाद शायद उसकी खुद पर पकड़ बन चुकी थी, क्योंकि उसे उसके हंसी वाले अटैक नहीं आ रहे थे। पर यहाँ फिर ऐसा लग रहा है कि वो खुद पर से पकड़ खो रहा है। ऐसा कैसे हो सकता है? क्या टॉड फिलिप हमें दोबारा जोकर के बुरे हालात दिखाने वाले हैं? ऐसा नहीं होना चाहिए। आर्थर बुराई के रास्ते पर निकल चुका है जिस मिनट उसने मरी को मारा। अब वापस वही हमदर्दी क्यों लाना इस कैरेक्टर के लिए? इसीलिए ये सीन डिस्टर्बिंग है। अब आते हैं ट्रेलर पर। ट्रेलर शुरू होता है आर्थर के जेल में दिखने से। ये आर्खम असाइलम है, एक साइकियाट्रिक प्रिजन जहां गॉथम सिटी के इंसेन क्रिमिनल्स को रखा जाता है, जिनमें जोकर सबसे ऊपर है। तो पिछली मूवी में आर्थर के मरी को मारने के बाद उसके बाकी क्राइम भी सामने आए होंगे, जहां उसने रैंडल को भी मारा था और सबवे में भी उसने लोगों को मारा था। उसके इस मूव ने कई लोगों को इंस्पायर किया गलत काम करने के लिए, जिसमें एक राइटर ने ब्रूस वेन के माता-पिता को भी मार दिया। अब ऑब्वियसली इन सब चीजों के लिए आर्थर जेल में है, पर यह कहानी सिर्फ आर्थर की नहीं है, यहाँ कोई और भी है जो कि आर्थर को लेकर क्यूरियस है, और वो है हार्लिन क्विंजल, जिसे हार्ली क्विन के नाम से जाना जाता है। और ट्रेलर को देखकर ऐसा लग रहा है कि इस कहानी के कई हिस्से उसके दिमाग में होने वाले हैं, स्पेशली म्यूजिकल। हाँ, ये मूवी म्यूजिकल है, जहां हाल फिलहाल ही ये रिवील हुआ था कि यहाँ एटलीस्ट 15 गाने होंगे। म्यूजिकल सोचते ही मेरे दिमाग में ला ला लैंड आता है, जहां लॉस एंजलिस में दो लोगों की लव स्टोरी दिखाई गई थी। Joker Folie à Deux दो पागल लोगों की लव स्टोरी है गॉथम में। गॉथम की बात की जाए तो ये अंधेरे से भरा शहर ज़्यादा बदला नहीं है पिछली मूवी से। ब्रूस वेन की बैटमैन जर्नी शुरू हो चुकी है यहाँ। हार्ली क्विन इस शहर का हिस्सा है, पर कॉमिक्स की तरह हार्ली यहाँ जोकर की साइकियाट्रिस्ट नहीं होगी, बल्कि लेडी गागा की हार्ली क्विन एक फेलो असाइलम इनमेट है, जिसके लिए कहा जा रहा है कि वो एक डेडली रोमांटिक रिलेशनशिप फॉर्म करेगी आर्थर के साथ। वापस आते हैं चीज़ों के दिमाग में चलने पर। पहली मूवी में एक अच्छा खासा आर्क सेटअप किया गया था कि आर्थर और सोफी रोमांटिकली इन्वॉल्व हैं, पर बाद में पता चला कि ये सब आर्थर के दिमाग में ही चल रहा था।
और ऐसा नहीं है कि इस सीक्वल में ये रुक चुका है, अभी भी आर्थर छातों में रंग भर रहा है, वो शांति से असाइलम का पार्ट बना हुआ है तब तक जब तक हार्ली उसे भागने को नहीं कहती। अब ये एल्सवर्ल्ड यूनिवर्स बहुत अलग है, ये जोकर बहुत अलग है, ये किलिंग जोक से इंस्पायर्ड जरूर है पर उसके जैसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ हमें हिंट मिल रहा है कि आर्थर इन्फ्लुएंस हो रहा है हार्ली से, जहाँ आगे के शॉट देखकर ये क्लियर है कि दोनों भाग जाएंगे जेल से, पर इस भागने में और भी भागना दिख रहा है। आगे एक शॉट में आर्थर के पीछे दो लोग जोकर कॉस्ट्यूम में भाग रहे हैं, जिनमें से एक ने उसके पहले मूवी वाला सेम आउटफिट पहना है। हमें आगे जोकर और हार्ली साइन दिखता है, जहां ऐसा लग रहा है कि ये मरी का टॉक शो का सेट है, पर अब यहाँ जोकर हार्ली शो चलने वाला है। आगे हमें एक ट्रायल दिख रहा है शायद, जहां लोग फ्री जोकर के पोस्टर लेकर खड़े दिख रहे हैं। Lady Gaga Harley Quinn look में हमें दिख रही हैं। मुझे डाउट है कि हमें क्लासिक हार्ली क्विन लुक देखने को मिलेगा, पर ओवरऑल ये लव स्टोरी ट्रेलर में सही दिख रही है। आगे इस शॉट में हम देख सकते हैं इस सीन को, जहां इस न्यूज़पेपर पर लिखा है फ्री ऑफ ऑल चार्जेस, जिसका मतलब जोकर अब आज़ाद है। अब जब जोकर और हार्ली आज़ाद है और साथ हैं तो यहाँ म्यूजिकल तो होगा ही, पर यहाँ इस सीन को देखकर ऐसा लग रहा है कि ये हार्ली है जो कि रेडियो टीवी रिपेयर शॉप के टीवी पर आर्थर को देखकर शीशे तोड़ रही है। अब कॉमिक्स में जोकर लिटरली हार्ली को यूज करता है आज़ाद होने के लिए, जिसके बाद हार्ली उसके लिए सरदर्द बन जाती है और वो उससे पीछे छुड़ाने में लग जाता है, जैसा हमने डीसीयू में हार्ली के साथ भी देखा है। हमें आगे एक शॉट में कोर्ट रूम में तबाही दिखती है, एक सीन में हार्ली आर्थर पर गन एम करे हुए है और आगे हमें हार्ली उसी स्टाइल में अपने चेहरे पर स्माइल बनाती हुई दिख रही है जिस स्टाइल में आर्थर ने बनाया था पहली मूवी के अंत में। पर लास्ट शॉट बहुत खास है, जहां हार्ली शीशे पर स्माइल बनाती है और वो आर्थर के चेहरे पर जोकर स्माइल जैसी दिख रही है। ये सीन बहुत औसम है और कहीं ना कहीं हमें ये याद दिला रहा है हीथ लेजर के द डार्क नाइट के पोस्टर की, वहां भी इस स्टाइल का यूज किया गया था। यहाँ हमें सिंपल स्टोरी नहीं दिखने वाली, जैसे पहली मूवी भी सिंपल नहीं थी। राइटर्स वही हैं जो वापस आ रहे हैं। टॉड फिलिप ये स्टोरी लिख रहे हैं स्कॉट सिल्वर के साथ। जैजी बीट्स भी वापस आ रही हैं, जिनके साथ साथ ले गिल और शैरन वॉशिंगटन भी वापस आएंगी। नई कास्ट के मामले में Brendan Gleeson, Catherine Keener, Jacob Lofland, Steve Coogan, Ken Leung और हैरी लॉटी आ रहे हैं। पहली मूवी स्टैंड अलोन होने वाली थी, पर वार्नर ब्रोस DC ब्लैक को लॉन्च करने के लिए डार्कर और ज़्यादा एक्सपेरिमेंटेशन के साथ ऐसी मूवी ला रहा है, जैसे DC ब्लैक लेवल कॉमिक्स की स्टोरी होती है। तो दोस्तों ये था Trailer Breakdown Joker Folie à Deux का। अभी आपको क्या लगता है कि ये मूवी लेडी गागा और वॉकिन फिनिक्स के लिए नए ऑस्कर लेकर आएगी, या इस स्टोरी से और कौन से स्पिन ऑफ निकल सकते हैं, ये भी डिस्कस करना चाहिए। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको उसको नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप जोकर को एक दिन में सुपरमैन की दुनिया बदलते हुए देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी Injustice Gods Among Us comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इससे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.